Hi everyone welcome back to Shraddha gallery. चलिए बहुत ही बढ़िया टेस्टी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं।
चलिए आज फिर से एक और बहुत ही बढ़िया Masaledar chatpati Recipe बना रही हूँ। वीडियो को पूरा देख लीजिए। तो चलिए सबसे पहले पैन में हम घी डालेंगे। आधा चम्मच जीरा है, थोड़ी सी राई है, आधा चम्मच सौंफ डाला है। आप थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। दो दालचीनी के टुकड़े हैं, बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। एक तेजपत्ता डाला है, तीन बड़े साइज़ के प्याज है, रफली काट कर डालेंगे और दो टमाटर है, ये डाला है, दो से तीन हरी मिर्ची है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप ना इसमें एक बड़ी इलायची और दो से तीन हरी इलायची भी डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाला है। अब मैंने सात से आठ लहसुन की कलियाँ डाली है और फिर सात या आठ है काजू तो काजू से बहुत अच्छा स्वाद आएगा। पहले हम तीन मिनट अच्छे से रोस्ट करेंगे। उसके बाद में मैंने यहाँ पर डाला है दो चम्मच नारियल का बुरादा और फिर आधा ग्लास वाटर ऐड कर कर इसको ना मैंने ढक कर अच्छे से पका लिया है। बहुत ही सॉफ्ट स्मूथ इसको हमको यानी पकाना है, टमाटर, गरम मसाला सबको। चलिए अब उसको साइड में कर देते हैं, उसको बाद में हम ग्राइंड करेंगे। अब एक तड़का लगाते हैं तो पैन में थोड़ा ऑयल ज़्यादा है, जीरा डाला है और कच्चा लहसुन है, तीन से चार कलियाँ मैंने डाली है, अच्छा फ्लेवर आता है। और जो हमने अभी मसाला बनाए थे इसको ना अच्छे से पीस कर मैंने यहाँ डाल दिया है। बहुत ही अच्छी ग्रेवी बनती है इस तरह से मसाले को हम अच्छे से पकाएँगे तो। चलिए अब कुछ पाउडर मसाले ऐड करते हैं इसमें। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सब कुछ यहाँ पर डाल दीजिए। गरम मसाला, मिर्ची पाउडर, नमक, हल्दी। चलिए मैंने डाल दिया है। आधा चम्मच मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट है, जिंजर गार्लिक पेस्ट। इससे क्या है, स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। अब इस मसाले को कम से कम तीन या चार मिनट हम अच्छे से पकाएँगे। धनिया पाउडर डाल दिया है अभी। चलिए उसको साइड में करते हैं। अब मैं बनाने जा रही हूँ, जो सब्जी मैं बनाने जा रही हूँ तो वो है दम आलू बनाने जा रही हूँ आज मैं। तो देखिए एक चम्मच ऑयल डाला है और ये जो आलू है तो ये थोड़े बड़े साइज़ के हैं, कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं। इसके ऊपर आपको मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चाट मसाला भी स्प्रिंकल कर कर इनको ना अच्छे से आपको रोस्ट ही करना है। अच्छे से कर दिया मैंने। अब देखिए इधर तीन से चार मिनट हो गए हैं, ग्रेवी बहुत ही बढ़िया तरीके से पक गई है। अच्छे से ग्रेवी पकाते हैं तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और जो आलू थे बड़े-बड़े उनको मैंने यानी कट किया है, एक आलू है उसके दो पार्ट में ऐसा डिवाइड कर लिया है। चलिए, सब्ज़ी को यहाँ पर अभी हम कम से कम फिर से दो मिनट अच्छे से पकाएँगे और यहाँ पे थोड़ा हम वाटर ऐड करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कितना ग्रेवी बनाना है आप अपने हिसाब से बनाइए। मैंने थोड़ा सा ही वाटर ऐड किया है क्योंकि इस तरह से Masaledar dumaalu ही हमको खाना है। तो चलिए ढक्कन लगाकर बस अभी दो से तीन मिनट हम पकाएँगे। फाइनली ये हमारे dumaalu बन गए हैं। लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला और कसूरी मेथी और धनिया पत्ता डाल दीजिए। बहुत ही अमेजिंग सा इसका टेस्ट आया है फ्रेंड्स। ये जो आलू बनाई हूँ, इसके साथ में ये जो ग्रेवी है ना, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आया। इस तरह से सिंपल से आलू है, इनको अगर हम इस तरह से बनाएँगे तो बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है और सबको अच्छी लगेगी ये आज की रेसिपी। तो चलिए भाई, फटाफट से मेरी इस रेसिपी को लाइक कर दीजिए और प्लीज़ प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then good bye.